आज सुबह सुबह पवन सिंह का एक गाना रिलीज होता है, जिस गाने की कई दिनों से सोशल मीडिया में चर्चा बनी हुई थी, क्योंकि यह गाना लीक हो गया था। तब से ही इस गाने की ओरिजिनल म्यूजिक वीडियो का फैंस को इंतजार था, लेकिन गाना रिलीज हुआ तब से ही पवन सिंह के इस गाने की तुलना खेसारी लाल के रिलीज हुए एक गाने से हो रही है। यह कोई नई बात नहीं है जब पवन सिंह और खेसारी का गाना एक साथ रिलीज हुआ हो या एक दो दिनों के अंतर में आया हो और उसके बीच आपस में तुलना हो रही हो, बल्कि दोनों कलाकारों के बीच इतना कंपटीशन ज़्यादा है कि फैंस को कंपेयर करने के ऐसे मौके का इंतजार रहता है। पहले कई गानों से लगातार पवन सिंह खेसारी के ऊपर एक तरह से लीड बनाए हुए थे, वो खेसारी से आगे निकल रहे थे और तब से खेसारी के फैन खेसारी और पवन के अगले गाने का इंतजार कर रहे थे ताकि उन्हें फिर से अपने स्टार के गाने को आगे निकलने का मौका मिल सके। और इस बार कुछ ऐसा ही हुआ है। खेसारी का दो दिन पहले गाना आया हुआ था तेल, और इस बार पवन सिंह का जो गाना आया है वह खेसारी के गाने से काफी पिछड़ता हुआ दिख रहा है। एक तरफ जहां खेसारी का गाना मिलियन मिलियन व्यूज का रिकॉर्ड बना रहा है, तो दूसरी तरफ पवन सिंह का गाना रिलीज के कई घंटे बाद भी मिलियन व्यूज के आंकड़े तक पहुंचने के लिए तरसता हुआ दिख रहा है। रिलीज के सात घंटे के बाद खेसारी का गाना रिकॉर्ड बनाते हुए जहां दो मिलियन व्यूज के आंकड़े को पार गया था, पवन सिंह का आज रिलीज हुआ गाना सात घंटे के बाद भी एक मिलियन व्यूज के आंकड़े को पार करना तो दूर, इसके करीब भी नहीं पहुंच पाया है। खेसारी का गाना तेल रिलीज के कुछ ही देर बाद ट्रेंडिंग लिस्ट में शामिल हो गया था। शाम होते होते यह गाना यूट्यूब के ट्रेंडिंग म्यूजिक सेक्शन में टॉप पर ट्रेंड करने लगा था, तो दूसरी तरफ पवन सिंह का गाना अभी भी ट्रेंडिंग लिस्ट में शामिल तक नहीं हो पाया है। एक तरफ यह सब देखकर पवन सिंह के फैंस जहां निराश होंगे, तो खेसारी के फैंस के लिए जैसे लॉटरी लग गई है। हालांकि पवन सिंह का यह गाना व्यूज के मामले में इस बार पिछड़ क्यों गया है, इसके पीछे कई कारण हैं और उन कारणों की चर्चा हम वीडियो में आगे करेंगे। बताएंगे कि खेसारी के गाने में ऐसा क्या खास है जो पवन के गाने से इतना आगे निकला हुआ है। लेकिन उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। पहले बात करते हैं इन दोनों गानों के चैनल्स की जिस पर दोनों गाने रिलीज हुए हैं। तो खेसारी का गाना तेल सारेगामा हम भोजपुरी नाम के यूट्यूब चैनल पर रिलीज हुआ है। इस गाने पर 9 मिलियन से अधिक सब्सक्राइबर है। पवन सिंह का गाना जिस चैनल पर आया है उस चैनल का टीजर रिलीज के समय उस चैनल पर मात्र डेढ़ लाख सब्सक्राइबर थे। पवन और खेसारी के गानों के चैनल में जमीन आसमान का फर्क है। एक तरफ जहां खेसारी के गाने वाले चैनल पर 90 लाख से भी ज्यादा सब्सक्राइबर है, तो पवन सिंह के गाने वाले चैनल पर 2 लाख सब्सक्राइबर गाना रिलीज होने के सात घंटे बाद पूरा हुआ। पवन के गाने का टीजर जब आया था इस चैनल पर मात्र डेढ़ लाख सब्सक्राइबर था। यहाँ पर आप पवन सिंह का पावर समझ सकते हैं कि कल शाम जब से पवन सिंह के गाने का टीजर आया है तब से चैनल पर साठ हजार से अधिक सब्सक्राइबर बढ़ चुके हैं। यानी गाना भले खेसारी की तुलना में कम है, पर इसका जलवा दर्शकों में खूब छाया हुआ है और इस गाने के रिलीज के बाद से ही आदिशी फिल्म नाम के चैनल का काफी फायदा हो गया है। एक और बड़ा कारण यह भी है कि पवन सिंह का गाना तेरह दिन पहले लीक हो गया था। इसका dummy record Pawan Singh official नाम के यूट्यूब चैनल से टेक्निकल एरर के कारण बाहर आ गया था। उसके बाद कई चैनल्स ने इस गाने को उठाकर अपने चैनल पर डाल दिया।
जहां भी अच्छे खासे व्यूज देखने को मिले। इसके अलावा कई गायकों ने इस गाने को अपनी आवाज़ में गाकर रिलीज कर दिया और कुल मिलाकर यह गाना अपने ऑफिशियल रिलीज से पहले ही काफ़ी वायरल हो गया। अधिकतर लोगों तक गाना पहुंच चुका था और आज जब गाने का ऑफिशियल म्यूजिक वीडियो रिलीज हुआ तब तक यह गाना लोगों के लिए पुराना हो चुका था और इसी का नुकसान पवन सिंह के गाने को उठाने पड़ा है। दूसरी तरफ खेसारी और पवन के गाने के क्वालिटी की तुलना करें तो दोनों के गानों का वीडियो शानदार है। दोनों ही गानों का वीडियो बहुत अच्छे बजट के साथ बड़े लेवल पर बनाया गया है। वीडियो के डिटेलिंग पर काफ़ी खर्च की गई है। वहीं दोनों गाने के म्यूजिक की बात करें तो यहाँ पर खेसारी के गाने का म्यूजिक पवन के गाने से ज़्यादा अट्रैक्टिव है। खेसारी का गाना सुनने में ज़्यादा अच्छा लगता है। इसका नतीजा है जो गाने के बीट्स हैं वो डांस करने के हिसाब से ज़्यादा अच्छे हैं। इसका नतीजा यह होगा कि शादी विवाह में खेसारी का गाना जो है वो ज़्यादा बजेगा और इसी का फ़ायदा खेसारी के गाने को अभी भी मिल रहा है। उनके गाने खेसारी के फैंस बार बार सुन रहे होंगे और इसीलिए व्यूज़ के मामले में वो पवन सिंह के गाने से काफ़ी आगे निकल रहे हैं। दोनों गाने के लिरिक्स की बात करें तो लिरिक्स भी खेसारी के गाने का ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है। साथ साथ खेसारी के गाने में अधिकतर लाइन्स खेसारी ने खुद गाई है, तो दूसरी तरफ पवन के गाने में अधिकतर लाइन्स महिला सिंगर को मिला है। पवन के हिस्से में बेहद कम लाइन्स आई हैं और इसका खामियाजा भी पवन सिंह के गाने को भुगतना पड़ रहा है। कुल मिलाकर पवन सिंह के गाने से खेसारी का गाना इस बार काफ़ी अच्छे से बाजी मार गया है, काफ़ी आगे निकल गया है। बाकी आपको दोनों गाने में कौन ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप, भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।